गुड मॉर्निंग स्टुडेंस लालवा गल्सिंटर कॉलेज के यूटूब चैनल पर आप सभी चात्राओं का स्वागत है चात्राओं कक्षा 11 की हिंदी की कक्षा में आज में आपको भारतें हरीश्चंद द्वारा रचित भारत वर्षो उन्नती कैसे हो सकती है नामक पाट से गद्दांस की व्याख्या बतामूरी गद्दांस इस प्रकार से है सब उन्नतियों का मूल धर्म है इससे सब के पहले धर्म की ही उन्नती करनी उचित है देखो अंग्रेजों की धर्म नीती राजनीती परस्पर मिली है इससे उनकी दिन दिन कैसी उन्नती है उनको जाने दो अपने ही यहां देखो तुमारे यहां धर्म की आड में नाना प्रकार की नीती समाज गठन वैदक आदी भरे हुए है बच्चो गद्यांस की वैख्या इस प्रकार से है भारतिन हरेश चंद जी कहते हैं कि यदि हमें अपने देश में किसी भी प्रकार की उन्नती करना है तो हमारे समस्त कार धर्म के अनुसार होने चाहिए इसके लिए सर्व प्रथम धर्म की उन्नती ही करनी होगी यहां धर्म का आशय उस आचरन से है जो समाज और राष्ट के कल्यान को ध्यान में रख कर किया जाए प्रतेग छेत्र में जब उसी कल्यान कारी भावना को ध्यान में रख कर कारी को किया जाएगा तब ही सभी समान रूप से उन्नती होंगी भारतेग जी अंग्रेजों की धर्म नीती का उधारण देकर कहते हैं कि अंग्रेजों की धर्म नीती और राजनीती परस्पर मिली है इस पर वे निरंतर उन्नती करते जा रहे हैं हमारे यहां धर्म के आण में विवित प्रकार की नीती समाज गठन आदि भरे हुए हैं या उन्नती का मार्ग नहीं करते हैं इसलिए धर्म की उन्नती से सभी प्रकार की उन्नती संभव है डन्निवार